विश्व परसिद्ध साहितकार फणिश्वनाथ रेनू की 101 मी जयनती धूमधाम से मनाई गई है। अररिया जिलापिशासन ने रेनू महुतसव के रूप में इसे मनाया है। इस मौके पर रेनू के गाओं और आही हिंगना में देश के जाने माने लेखक और साहितकार जोटे। रेनु की समाधी अस्तल सहित उतकर्मित मदविद्याले और सिम्राहा रेनु चौक के साथ सदर्थाना चौक इस्थित रेनु कुंच में लगी प्रतीमा पर माल्यारपन किया गया रेनु महोतसव का मुख्यकारिक्रम अरर्या टाउन हॉल में आयोजित क्या गया जहां पर सांसर प्रदीप कुमार सिंग, डीम, एस्पी और पिशासनिक पदारिकारियों ने हिस्सा लिया इस कारिक्रम में साहित रिकारों ने अपने प्रियर लेखक की याद में प्रस्तुती दी है लोग गायक अमर आनंद और उनकी टीम ने स्वागत गान के साथ साथ एक से बढ़कर एक प्रस्तुती दे कर लोगों का मन मोलिया रेनु महोटसव में आये कलम कारों ने उनकी रचना को लेकर साहित्रिक परिचर्चा भी की है जिसमें सीमान चलके साहित्रिकारों और लेखकों ने विशेश रूप से भाग लिया जिला परिचासन की ओर से अलग-अलग स्कूलों में रेनु महोटसव आयोजित किये गए परतियोगिता कारीकरम में सफल परतिभागियों सहित कारीकरम में शिर्कत करने वाले लोगों को भी सम्मानित किया गया इस मौके पर सांसत प्रदीप कुमार सिंग और डियम प्रिशान्त कुमार सियच ने कहा है कि रेनु की लेखनी अजर अमर है जिससे प्रेड़ना लेने की जरूरत है जो है हमारे जो पनीश्वणात बने लोटी है अरडिया के पुत्र है उनके 101 जिनम दिन स्केंद लिवस के अवसर में आज टाउन हॉर में मनाया जा रहा है जैसे आप सब लोग जानते हैं कि रह दूजी जो है साहितिकार है रचनाद है नादिकार है उमन्यासक्ड है आज का जो सुकारिक्रम है उसमें हम लोग उनके जिने भी जो जीवन के जो भटनाय है उसमें हम लोग परिचरचा करेंगे उनके उमन्यास पे और उनके साहित प सब्सक्राइब करेंगे पिरा आपके मांधियम से अरडिया जिना के सभी संपून जिनावासियों को फरीश्वनान लेजू कि कि जड़ने का हुदिशिके आज 129 एक साल हुआ और हम लोग सब मिलके आज पहले तो उनका बहुं जो पहले भी कहे रहे हुदी तो वहां के बाद अब हम्लों सब्सक्राइब और कान से प्रीनात रेनुजी हमारे धरोहर हैं और आज देश में नहीं दुनिया में दो बढ़ते संद्री से अरडिया का पाचान तो कि रिजनों जी जो लिखे परकी परिकर था जो की बार इसका आज जापान अमेरिका जैसे जो टौप देश सपने आपको करता और आज हम लोग रेनु को पाक्व वर्वान्मीत हैं आज रेनु जी हमारे बीच नहीं है परंतो रेनु के कृटि है उनकी रचनाय हैं हम सब चाहते हैं कि आज के दिन रेनु महत्सब के दिन पूरे देश्वासियों को भिहार और खास करके अरणिया के जन परतियी होने के नाते संपुर्ण अरणिया के लोगों को मैं यही कहूंगा जो आने वाला पीडी जो हमारे नोजमान है रेनुजी से प्रेमाने में चाहिए रेनुजी सिर्फ साहितकार नहीं थे बलकि रेनुजी एक सपत्रता से नानी बीट और नेपाल नेराना के खिलाब भी वे लड़ाई लड़े और भारत में भी अविडियों के वहाले में उनका आम रोल डात में तो साहितकार और स्वत्मत्रता से नाई देश के नाए उन्होंने लड़ा किया इसके लिए पूरे देशवासी हम सब आज रेनुजी को नमन करते है और वेनुजी को कृति को आगे बढ़ाएंगे हम सब इनको लेकर के अपने जीवन में चलेंगे और विकास के काम करेंगे